Good morning guys, बात करेंगे बैंकिंग सेक्टर की। बैंकिंग सेक्टर में आज थोड़ी सी तेज़ी देखने को मिल रही है। तो कल भाई आरबीआई का एक बयान आया था, आरबीआई के चीफ का बयान आया था, तो वहाँ पर उसकी वजह से ये थोड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है पीएसयू बैंकों में खास तौर पे, और थोड़ी सी वो तेज़ी थी वो अभी थोड़ी सी कम होती हुई दिख रही है अगर मार्केट में देखोगे। और बाकी अगर ओवरऑल मार्केट देखोगे बिल्कुल फ्लैट चल रही है। और बाकी अगर ग्लोबल मार्केट की बात करोगे तो वहाँ पर भी आपको गिरावट देखने को मिल रही है, चाहे वो एशियन मार्केट हो और चाहे वो भाई यूके की मार्केट हो, सब में गिरावट देखने को मिल रही है। बाकी कल डाउ फ्यूचर नैस्डैक में भी डाउ तो फ्लैट बंद हुआ था, नैस्डैक में गिरावट देखने को मिली थी। तो डिस्कस करेंगे जो स्टॉक्स अभी भाग रहे हैं पीएसयू बैंक के हैं, उनमें खास तौर पे जैसे भाई है भाई केनरा बैंक है, जैसे भाई बैंक ऑफ बड़ौदा है, pnb है, और yes bank के बारे में भी थोड़ी सी बात करेंगे। तो ये कुछ होगा डिस्कस। उससे पहले अगर चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, टेलीग्राम चैनल अभी तो ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पिन कमेंट मिल जाएगा। इसके अलावा I am not start हुआ है, जो भी मेरी वीडियो आती है सब आती है इसको पर्पज़ के लिए। और फटाफट से बात कर लेते हैं अब जो न्यूज़ है उसकी, और वीडियो लास्ट तक देख लेना। फटाफट से बात करेंगे न्यूज़ की। तो न्यूज़ यही है, banks balance sheet grow in double digit after seven year. RBI की जो रिपोर्ट आई है उसमें भाई ये बताया गया है, gross NPA slips to five percent, regulator flags slippage from recast accounts. और ये जो खबर आई उसके बाद से आज थोड़ी सी आपने देखा होगा, जबकि माहौल इतना अच्छा नहीं था, लेकिन बैंकिंग सेक्टर थोड़ा सा लीड कर रहा है और थोड़ा सा पॉजिटिव में देखने को मिल रहा है, और पीएसयू बैंकों में खासतौर पर तेज़ी देखने को मिल रही है। देख लेते हैं किन किन काउंटर में तेज़ी देखने को मिल रही है। यहाँ पे देखोगे तो आपको केनरा बैंक में तेज़ी देखने को मिल रही है, बैंक ऑफ बड़ौदा में मिल रही है, आरबीएल बैंक में मिल रही है, pnb हो गया, चाहे yes bank हो गया। बाकी अगर काउंटर देखोगे तो इंडसइंड बैंक है, फेडरल बैंक है, एसबीआई है, एक्सिस बैंक है, कोटक बैंक है, तो इनमें थोड़ी थोड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है। और बाकी थोड़ी सी गिरावट भी देखने को मिल रही थी, एचडीएफसी में थोड़ी गिरावट थी, थोड़ी गिरावट आपको देखने को मिलेगी आईसीआईसीआई में, और कुछ ऐसी एक दो बैंक के और थी जिनमें थोड़ी थोड़ी गिरावट देखने को मिल रही थी, ज़्यादा कोई गिरा हुआ नहीं था बैंकिंग सेक्टर का स्टॉक। अब बात कर लेते हैं क्या कोई अपॉर्चुनिटी है बैंकिंग सेक्टर में, खासतौर पे पीएसयू बैंकों में। मुझे देखो पर्सनली मेरा ओपिनियन है, हो सकता है भाई कोई इससे सहमत हो या ना हो, तो पर्सनली मेरा यही ओपिनियन है, मुझे भाई पीएसयू बैंकों में भी पसंद बिल्कुल भी नहीं है। ख़ास तौर पे ये केनरा बैंक हो कहीं जाएँ, बैंक ऑफ बड़ौदा, हाँ state bank of India, SBI थोड़ा हाँ मतलब कर सकते हो आप, मतलब पीएसयू बैंकों में मुझे तो मतलब पसंद है एक तरीके से, मतलब इसे छोड़ दो, उसके अलावा तो कोई भी नहीं है। और आ, क्यों नहीं पसंद है, पहले थोड़ा सा उस रीजन पे बात कर लेते हैं, क्योंकि जो ये सेक्टर के स्टॉक हैं जो पीएसयू बैंकों के, इनमें भाई काफ़ी न्यूज आ जाती है फ्रॉड वगैरह की, आप देखोगे अक्सर अक्सर आती रहती है इनमें। और स्टॉक की जो ग्रोथ है वो भी आप देखोगे, इनके रिटर्न देखना है एक बार स्टॉक के। अभी तो इन्होंने कोविड के बाद रिकवरी दिखाई थी, ये तो आ, कुछ दिनों पहले की बात है, मतलब ज़्यादा पुराना आप देखोगे तो डाटा इनका तो बस वही एक ही रेंज में घूमते हैं, ऊपर जाते हैं फिर नीचे आ जाते हैं, फिर ऊपर जाते हैं फिर नीचे आते हैं, कोई मतलब कंसिस्टेंट ग्रोथ नहीं इसमें देखने को मिलेगी। तो लॉन्ग टर्म के लिए तो भाई कोई मुझे पसंद नहीं है पीएसयू बैंक के। शॉर्ट टर्म में कहीं मौका मिल जाता है तो बात दूसरी है भाई, प्रॉफिट बुक कर लिया। बात कर लेते हैं अब कैनरा बैंक में। तो कैनरा बैंक में भी देखोगे तो भाई कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, फिफ्टी टू वीक हाई के आसपास चल रही है, तो बिल्कुल भी नीचे कहीं भाई पड़ा हुआ हो स्टॉक दो सौ रुपये के आसपास और उसके बाद यहाँ तक आपने खरीदा तो, तो भाई बढ़िया है, आप शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट कर सकते हो। लेकिन आप फिफ्टी टू वीक हाई के आसपास खरीदोगे और सोचोगे यहाँ से भी इधर ऐसे रॉकेट हो जाएगा तो भाई ऐसा तो नहीं होगा और इसमें करेक्शन और आ सकता है। फिर आप कहोगे ये क्या हो गया यार, मैंने खरीदा और करेक्शन आ गया, तो बहुत से नए नए ऐसे बंदे फंस जाते हैं। तो ऐसा नहीं करना है। आए कोई करेक्शन थोड़ा मोटा तो भाई वहाँ पे कोई वैल्यू बाइंग जैसे यहाँ पे एक सपोर्ट इसका ढाई सौ रुपये के आसपास देखने को मिलेगा, तब भाई आप कर कर लेना भाई अगर आपको पसंद है तो भाई मुझे तो पसंद नहीं है। तो ये थोड़ी सी कैनरा बैंक के बारे में हम टेक्निकल बात कर ली। बाकी अगर bank of baroda देखोगे तो भाई ये भी बहुत बुरी तरीके भागा हुआ है, देख रहे हैं सौ रुपये से सीधे एक सौ बयासी, मतलब एट्टी टू परसेंट के रिटर्न विद इन ज़्यादा नहीं भाई टाइम हुआ है इसको, तीन दो तीन महीने में ही भाई इतने रिटर्न दे दिए, तीन चार महीनों में तो भाई बहुत ज़्यादा रिटर्न दे रही हैं। तीन चार छः महीने ज़्यादा में ज़्यादा हुए होंगे तो भाई अस्सी परसेंट रिटर्न छः महीने में। तो इसमें भी सेम वही कंडीशन है, बिल्कुल भी कोई करेक्शन आए तब अगर आपको पसंद है तब जाना, नहीं तो अभी कोई बात नहीं, अवॉइड कर सकते हैं। और मैं तो वही पसंद नहीं करता, आपको बता दी। बाकी यस बैंक मैंने आपको कर रखा था, जब ये यहाँ पे भाग भी रहा था ना तब मैंने आपको कहा था बिल्कुल अवॉइड कर लो इसे, अवॉइड, क्योंकि हमने बहुत पहले ग्यारह रुपये के आसपास डिस्कस किया था यहाँ पे, जब इसे कोई पूछ नहीं रहा था। और मैंने कहा था एज ए इसको एक मतलब क्या कहते हैं पैनी स्टॉक की तरह आप बैट कर सकते हैं भाई, रिस्क मतलब है बट रिवार्ड ज़्यादा आपको देखने को मिल सकता है, डाउन साइड नहीं है, अप साइड इसकी खुली पड़ी है। तो भाई होने को भाई ये बहुत पहले तीन सौ साढ़े तीन सौ का स्टॉक हुआ करता था, अच्छी क्वालिटी इंप्रूव होगी इसकी भी, तो भाई हो सकता है आने वाले टाइम में पहुँच जाए, बट ऐसा नहीं था कि एक साल के अंदर पहुँच जाएगा, तो टाइम लग सकता है। तो अभी भी वही मैं बात पर कायम हूँ, अभी ऐसा कोई मेरा व्यू बदला नहीं है। एज ए पैनी स्टॉक आप लेके डाल सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी ये नहीं कि जब भाग जाए स्टॉक बिल्कुल पच्चीस रुपये के आसपास था तब खरीदो। अब इसमें भी कोई करेक्शन आए तो यहाँ पंद्रह रुपये सोलह रुपये के आसपास आए तब तब देख लेना। और ये सोच के डाल देना कि भाई कि आ, आ, मतलब अगर नीचे चला जाए तो भी मुझे कोई दिक्कत नहीं है, उतना ही करना है। ऐसे पैनी मतलब पैनी तो नहीं है, लेकिन इस बैंक में मतलब इन्वेस्ट की भाई कोई मुझे दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर ये डूब जाए तो भी दिक्कत नहीं, तो आप जा सकते हो उस माइंड सेट के साथ में जाएंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। तो ओवरऑल मैंने व्यू बता दी इन पे। अब आप सोच रहे होंगे यार सब बैंक पे तो इसने ऐसे बता दिया, bank of baroda भी नहीं लेनी है और कैनरा भी नहीं लेनी, तो भाई पसंद क्या पसंद मुझे भाई प्राइवेट बैंक है, आपको पता है प्राइवेट बैंकों में मैं कोटक हो गई, एच डी एफ सी हो गई, आई सी आई सी आई, एक्सिस, इन चारों को भाई पसंद करता हूँ। पोर्टफोलियो में रखने लायक लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के स्टॉक हैं, काफ़ी बढ़िया इन्होंने रिटर्न दिए हैं। और पी एस यू में एस बी आई, और एस बी आई भी अभी लेने लायक नहीं है, काफ़ी भाई भाग रखा है। और एच डी एफ सी भी कोई लेने लायक नहीं है अभी।
एक्सिस भी कोई लेने लायक नहीं भाई, बहुत भाग रखा। आईसीआईसीआई भी भाग रखा, बहुत पहले हमने सात सौ पे डिस्कस किया था तो अभी इस पर भी नहीं जाऊँ। कोटक हाँ ज़रूर थोड़ा सा भाई कम भागा हुआ है तो अठारह सौ के आसपास इसमें भाई खरीदारी करी जा सकती है। लॉन्ग टर्म में रिटर्न देखना कोटक के भाई, कोई बैंक से कंपेयर कर लेना, मुझे तो लगता नहीं कि भाई कोटक जैसे रिटर्न दिए होंगे किसी ने तो बढ़िया कंपनी है कोटक बैंक, काफ़ी बढ़िया बैंक है तो मुझे तो भाई अगर जाऊँगा, अगर अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो कोटक में जाऊँगा, जहाँ पे वैल्यू दिखती है वहाँ जाता हूँ, लॉन्ग टर्म में भी कोई दिक्कत नहीं दिखती। तो ये ओवरऑल व्यू बताती है बैंकिंग सेक्टर पे, इन द एंड मर्जी आपकी है, पैसा आपका है और अपने फाइनेंशियल एडवाइस पूछ सकते हैं, अपना व्यू बना सकते हो। सुनी सबकी करनी अपने चैनल में, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो दोस्त कर देना। जय हिंद दोस्तों।